हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में लॉ ग्रेजुएट्स के लिए निकली जज की लेटेस्ट वैकेंसीज के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे। तो दोस्तों, इन वैकेंसीज में ऑल ओवर इंडिया आप किसी भी स्टेट के रहने वाले हैं, यदि आप एलिजिबिलिटी रखते हैं तो इन वैकेंसी में फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। तो दोस्तों, इन वैकेंसीज के बारे में जानने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सभी प्रकार के legal updates, legal jobs information और AIBE exam preparation करने के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। और लॉ ग्रेजुएट्स के लिए high court of Punjab and Haryana के द्वारा जो वैकेंसी निकली हुई है जज की, उसके बारे में डिटेल से जान लेते हैं। तो सबसे पहले इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन कैसे प्राप्त करेंगे, तो आपको हाई कोर्ट ऑफ चंडीगढ़ या high court of Punjab and Haryana की ऑफिशियल Website पर जाना होगा। उसके बाद उसके करियर सेक्शन पे जा करके आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो चलिए इस वैकेंसी के बारे में डिटेल से जान लेते हैं। तो दोस्तों, आपके सामने स्क्रीन पर high court of Punjab and Haryana के द्वारा जारी ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। दोस्तों, ये जो नोटिफिकेशन है आपका 14 नवंबर 2023 को जारी किया गया है। यहाँ पर direct recruitment to Punjab senior judicial service 2023-24 means यहाँ पर जो पंजाब सुपीरियर आपकी जुडिशियल सर्विस है उसके तहत यहाँ पर जो है वैकेंसीज निकली हुई हैं। इन वैकेंसीज को HJS भी बोला जाता है। तो दोस्तों, यहाँ पर जो टोटल वैकेंसीज हैं 21 वैकेंसीज हैं। और अगर बात करें इनके पे स्केल की दोस्तों, तो बहुत ही अच्छा पे स्केल सैलरी मिलने वाली है आपको। यहाँ पर देखिए दोस्तों, 51,550 से लेकर के 63,070 का पे स्केल है, लेवल 5 का पे स्केल है। तो इसमें जो सैलरी स्टार्टिंग होगी 1,44,840 रुपीज़ से स्टार्टिंग होगी। और एज की बात करें तो 35 ईयर्स से लेकर के 45 ईयर्स एज तक के जो कैंडिडेट हैं वो फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। और जो एज रिलैक्सेशन है, जो पंजाब एंड हरियाणा का एज रिलैक्सेशन रूल्स है उसके अकॉर्डिंग आपको एज रिलैक्सेशन भी मिलेगा। और जो एज काउंट होगी 22 दिसंबर 2023 से काउंट होगी। और दोस्तों, यहाँ पर जो सिलेक्शन है वो आपका रिटन टेस्ट होगा और उसके बाद फिर इंटरव्यू होगा, दो माध्यम से होना है। और यहाँ पर जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपको ऑफलाइन फॉर्म अप्लाई करना होगा और ऑफलाइन फॉर्म इसी नोटिफिकेशन के लास्ट में दिया गया है। इनवलप के ऊपर आपको ध्यान से लिखना, application for the post of additional district जज in the state of Punjab. और उसके बाद जो फॉर्म है उसको फिलअप कर देना है। फॉर्म फिलअप के बाद अपने जो एजुकेशनल और एक्सपीरियंस जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो सारे लगा देने हैं। क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपके पास लॉ डिग्री होनी चाहिए BCI अप्रूव्ड इंस्टीट्यूट या फिर यूनिवर्सिटी से। इसके साथ साथ दोस्तों कम से कम सेवन ईयर का एक्सपीरियंस भी आपके पास लीगल फील्ड में एज एडवोकेट वर्क करने का होना चाहिए। और इसके साथ साथ जो एक सबसे महत्वपूर्ण बात, जो भी पंजाब एंड हरियाणा की वैकेंसीज आती है तो उनमें पंजाबी भाषा का नॉलेज बहुत अनिवार्य होता है। तो कम से कम आप जो है टेंथ क्लास तक आपके जो स्टडी की है उसमें पंजाबी होनी चाहिए, तभी आप ये वैकेंसीज के लिए फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर जो जनरल ई डब्ल्यू एस कैटेगरी हैं या अदर स्टेट के लोग हैं उनके लिए वन थाउजेंड रुपीज़ फ़ीस रखी गई है। और जो एस सी एस टी या बी सी या हैंडीकैप्ड पर्सन है पंजाब के, उनके लिए फाइव हंड्रेड रुपीज़ है। मीन्स अदर स्टेट के यदि आप रहने वाले किसी भी कैटेगरी के हों तो आप यहाँ पर जनरल में काउंट होंगे। यदि आप पंजाब के S C S T B C या हैंडीकैप्ड हैं तभी आप जो है ये पाँच सौ रुपये जो फीस है वो आपको पड़ेगी, अदरवाइज़ आपको भी वन थाउजेंड रुपीज़ फीस ही पे करनी पड़ेगी। तो दोस्तों इसका जो सिलेबस है वो भी नोटिफिकेशन में दिया गया है और इस वैकेंसी में जो अप्लाई करने की लास्ट डेट है ट्वेंटी टू दिसंबर two thousand twenty three है। बहुत बहुत धन्यवाद।